पढ़र पंकज भी आत्मा राम गाम रुपाल तालको जिलो गाधी नगर गाधी नगर से अब देखने आयो तालको गाधी नगर जीला गाधी नगर यह मर्ची स्वाती का ग्रीन स्लिम इडेर गाउ में रमर भाई तर्शी भाई पटेल और उनके खेतर में रुपाल गाउ से देखने के लिए आपको कैसा लागा गिन सीलिंप मर्ची बहुत अच्छी है ज्यादा लंबी है तोड़ने में भी अच्छी इसमें रोग प्रतिकारक चमता कैसी है प्लांट तो बहुत अच्छ है यानि जो प्लांट देख रहे हो पूरा का पूरा लीला है और उसमें उपर आप देख सकते हैं प्लावरिंग चालू रहती है और जो मर्ची की साइज है कितनी है तक यह दस लगबक करीब 10 इंज हो गी 10 से 12 इंज के फूट के लंग आती है और इसमें अपने जो खासियत देखा इसमें क्या क्या खासियत आपने देखा लंबी है पतली है और उतनी दूप में पिस्टालिट डिगरी टेंपरेचर में भी अच्छी है प्लांट बहुत अच्छा है फ्लावरिंग भी अच्छा है और छोड़ पे पोदे पे ज्यादा लगी है कि अब का नम क्या है लली पटेल आप देख रहे हो कि इतनी टंपरेचर महीं की महिने आज 22 तारीक पाचव महीना दौजार अठारा है जो कि इतनी टंपरेचर रहे बाया बैयाल 45 के लगगाई 44 45 तो भी आप ग्रीन स्वाती मर्ची देख रहे हो इसमें क्या खासियत लगे अ उनका पोधा अच्छा है और उनके फट लगने की संख्या भी ज्यादा है गर्मी में आप देख सकते हो जो बैठक है इसकी जो आप बता सकते हो कि बहुत नीचे लगी राती है इसकी मर्ची जो साइज है सबसे बढ़िया आती है इसमें आप तुडाई करके बताओ धिन तोड़ें दाल टूटती नहीं एक भी डाल टूटे की नहीं इतनी फास्ट विणी होती है इसकी इसमें आप देखने की लिए इसमें देकिए करीबन आट सनौ इंचा पर इसमें आप पाधा भी देख सकते हो कोई डैमेज नहीं हुआ दो तीन एक बार मी तोड़ सकते उसमें और जो भी खेड़ुदा हैं इसमें आप देख सकते हो